हाँ पारिल कोनो नहीं आवे तो एकेला रेंगा रे, हाँ पारिल कोनो नहीं आवे तो एकेला रेंगा रे।
छत्तीसगढ़ में प्रतिभाओं की कमी नहीं है और ETV Bharat ऐसी प्रतिभाओं से आपको समय-समय पर रूबरू कराता है। और इन दिनों छत्तीसगढ़ में एक गाना बहुत वायरल हो रहा है, वो गाना है एकला चलो का रूपांतरित छत्तीसगढ़ी भाषा में जो बना है। आपने बहुत ये गाना सुना होगा, रविंद्रनाथ जी का ये संगीत है और रविंद्र संगीत इसे कहा जाता है एकला चलो रे। और उसे जो ट्रांसलेट किया है एक छत्तीसगढ़ की प्रोफेसर है राजधानी रायपुर की सिंधु शुक्ला जी, तो हमारे साथ वो मैडम मौजूद हैं। मैम, सबसे पहले ETV Bharat में स्वागत है। आपने गाना ट्रांसलेट किया एकला चलो रे का और वो बहुत पसंद किया जा रहा है, तो ये कैसे आपको इंस्पिरेशन मिला कि आप बंगला गाने को छत्तीसगढ़ी में ट्रांसलेट कर रही हैं?
मैं इस खोज में रहती हूँ कि मुझे अच्छे गाने, जो स्तरीय गाने हैं, हिंदी गाने, उनका छत्तीसगढ़ी में अनुवाद करने का पहले भी शौक़ रहा है, मैंने पहले भी किया है, हाल ही में नाटू नाटू का भी किया था। उसी क्रम में मुझे तलाश थी एक बहुत ही प्रेरणास्पद गीत की, तो चूँकि इस ये विश्व प्रसिद्ध रचना है एकला चलो रे, इसका अनुवाद हिंदी और अंग्रेज़ी में तो है, अन्य किसी भाषा में नहीं है, तो मुझे लगा कि छत्तीसगढ़ी में भी इसका अनुवाद होना चाहिए।
तो अभी मैम आपने बताया कि आपने नाटू नाटू का भी ट्रांसलेशन किया था, उसे बहुत सारे लोगों ने पसंद किया, तो वो मतलब आप ये छत्तीसगढ़ी में ट्रांसलेशन की प्रक्रिया आपने कैसे की है, थोड़ा जानना चाहेंगे।
छत्तीसगढ़ी मेरी मातृभाषा है। बस शुरू में जब सबसे पहले मैंने चार पाँच साल पहले किया था ये गाना, तो बस मैं करने बैठी हूँ, मुझसे बहुत जल्दी हो गया। तो एक प्रकार से मेरी अच्छी एक रुचि सी बन गई, शौक़ बन गया और मैं एक के बाद एक करती गई, मुझसे गाना बनता गया। कहीं-कहीं छत्तीसगढ़ी शब्द मुझे सटीक शब्द नहीं मिलते हैं तो मैं उसकी तलाश में रहती हूँ यथासंभव। मेरे पास डिक्शनरीज़ भी है और छत्तीसगढ़ी मेरी मातृभाषा भी है, तो इस प्रकार से वो संभव हो जाता है अनुवाद करना।
तो ये थी गाने को ट्रांसलेट करने वाली मैडम। और अब हम जिनसे मिलाएंगे उन्होंने जो गाना गाया है देबजानी मुखर्जी जी, उन्होंने इस गाने को गाया है। मूलतः ये बंगला भाषी हैं लेकिन छत्तीसगढ़ में लंबे समय से रह रही हैं। मैम, आपने ये गाना गाया है, कैसा महसूस कर रही हैं और लोग बहुत पसंद कर रहे हैं इसे?
मुझे बहुत अच्छा लग रहा है क्योंकि सबसे अच्छा ये लग रहा है कि इतने मतलब बड़े भाई रविंद्रनाथ टैगोर जी को मैम ने ट्रांसलेट किया और उनके मैसेज को जो हम छत्तीसगढ़ी सब मतलब हर तरह के लोगों तक पहुंचा पा रहे हैं। जब आपके अपनी भाषा में कोई चीज़ आ जाती है ना तो वो हर किसी को समझ आता है और वो मेरे लिए अचीवमेंट है, वो मुझे खुशी दे रहा है।
जी मैम, क्योंकि एकला चलो रे जो है बहुत पूरे विश्व विख्यात है ये गाना और लोगों को मोटिवेट भी करता है, तो छत्तीसगढ़ी में भी वैसे मोटिवेशन सॉन्ग्स की कमी थी, तो मैम ने उस चीज़ को एक और ऐड ऑन कर दिया है। तो हम चाहेंगे कि मैम जो आपने गाना गाया एक बार हमारे दर्शकों के लिए उसे गुनगुनाएं आप इस गाने को आप।
हाँ पारिल कोनो नहीं आवे तो एकेला रेंगा रे, हाँ पारिल कोनो नहीं आवे तो एकेला रेंगा रे।
रेंग एकेला रेंग एकेला रेंग एकेला रेंग एकेला रे, कोनो नहीं बतियाए ए ओगा करम छड़ा, कोनो नहीं गोठियाए। सबे जन मोहला मोरे सबे धुक धुकाए, कहूँ सबे जन मोहला मोरे सबे धुक धुकाए, त हृदय उघारे बुक्का फार के मन के बात अकेला कहव रे, हाँ बुक्का फार के मन के बात अकेला कहव रे, जोदी तोर डाक सुने केउ ना आशे तो ekla cholo re.
तो बहुत ही सुंदर मैम ने गाया। अ, मैम सिंधु मैम, आपसे ये जानना चाहेंगे कि आप लोगों की मुलाकात कैसे हुई? आपने चूँकि मैम और आपका कोऑर्डिनेशन जिस तरह से जम रहा है।
मेरा इनसे परिचय चार पाँच माह पुराना है। हम किसी एक संगीत ग्रुप से जुड़े हुए हैं इमरान साहब के, और इन्होंने पहले भी मेरा एक गीत गाया है। आ, कौन सा गीत है वो?
अजीब दास्तां है ये,
हाँ, इसका मैंने छत्तीसगढ़ी में अनुवाद किया था, उन्होंने बहुत अच्छा गाया, मैं इनसे बहुत प्रभावित हूँ। तो इनके साथ मुझे बहुत ही कम श्रम करना पड़ता है, बहुत आसानी से ये धुन पकड़ लेती हैं और काफ़ी कुछ शुद्ध उच्चारण के साथ गा लेती हैं। तो बस हम में कोऑर्डिनेशन चल रहा है।
जी, जैसे कि अजीब दास्तां आपने कहा, हम भी सुनना चाहेंगे मैम अजीब दास्तां छत्तीसगढ़ी में, चूँकि ये
चित्र हवे के साए, कहल शुरू कोन मेर खत्म, कौन ठौर हवे मन, ओ मन बुझन ना हमन।
ये तो बहुत ही अच्छा, हम जिस तरह से मैम गा रही हैं, इतनी मधुर आवाज़ है, और जिस तरह से ट्रांसलेशन किया गया है, चूँकि छत्तीसगढ़ की भाषा बहुत ही सुघर भाषा है, हम कहते हैं मीठी भाषा है, और जिस तरह से मैम एक काम करी, मैम एक दो चीज़ और जानना चाहेंगे।
इसका भी वीडियो आएगा।
जी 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 बिल्कुल, और एक ये चीज़ जानना चाहेंगे कि ये ट्रांसलेशन की जो प्रक्रिया है, मतलब मुझे सुनने में इतना अच्छा लग रहा है, आपको बनाने में भी बहुत अच्छा लग रहा होगा, आगे और क्या प्रोजेक्ट आप इसमें करने वाली हैं इसको लेकर?
न मुँह छुपा के जियो जो गीत है पुराना हमराज फिल्म का, बहुत ही प्रेरणास्पद है। इसके अलावा हाल चाल ठीक ठाक है, वो सार्वकालिक सत्य है। वो स्थिति, वो उस गाने को मुझे लगता है लोग सुनेंगे तो लगेगा कि ये अभी भी सत्य है। गुलजार साहब ने चालीस पैंतालीस साल पहले लिखा था, तब भी सत्य था, आज भी सत्य है। उस ये दोनों गाने मैं बहुत जल्दी, दोनों रिकॉर्डेड हैं, इन दोनों का वीडियो मैं बहुत जल्दी लाने वाली हूँ।
जी मैम, आपकी ओर से कुछ स्वरचित आप किसी भाषा हिंदी में लिखती हूँ या किसी में ऐसा कुछ आप लिख रही हैं या प्रोजेक्ट आपका आने वाला है?
हिंदी में मैंने कई गाने लिखे हुए हैं। मैंने यूथ एंथम लिखा हुआ है, मैंने योग पे लिखा हुआ है, राज्य गीत लिखा हुआ है, और मैंने भगवान राम और कृष्ण पर भी गीत लिखे हुए हैं हिंदी में, वो सब चैनल पे हैं। और मेरा जो राज्य गीत मैंने लिखा था वो शान साहब ने गाया, बहुत ही अच्छा गाया। उसमें वो गाना हिंदी में है पर एक छत्तीसगढ़ी अंतरा है, उन्होंने इतने अच्छे से छत्तीसगढ़ी में गाया है, लगता ही नहीं कि वो वो गैर छत्तीसगढ़ी है, ऐसा नहीं लगता है। बहुत मस्ती में गाया है।
जी।
आ, राउत नाचा वाला ऐसा कुछ उसमें लाइन है, वो गाना लिखे मुझे दो तीन साल हो गए हैं, तो अभी इस समय याद नहीं आ रहा है, पर हाँ वो गाना भी बहुत ही अच्छा। उसमें मैंने पूरा शोध किया था छत्तीसगढ़ के बारे में, ऐतिहासिक, भौगोलिक, हर दृष्टि से, हर पहलू से मैंने छत्तीसगढ़ पे शोध करके शोधपूर्ण गीत लिखा था। वो उन्होंने गाया और बहुत ही अच्छा है, मेरे वो नेट पर अपलोडेड है ऑलरेडी।
जी मैम, प्रोफेशन आपका प्रोफेसर हैं आप, और इस तरह की इसके लिए समय आप कैसे निकाल लेती हैं?
बहुत ज़्यादा मुश्किल है, बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है समय निकालना, पर मैं निकालती हूँ। मैं स्टैटिस्टिक्स पढ़ाती हूँ और फोर्टी थ्री ईयर्स से पढ़ा रही हूँ मैं स्टैटिस्टिक्स, स्टैटिस्टिक्स एंड मैथमेटिक्स, तो लेकिन समय निकल जाता है अपने शौक़ के लिए।
देबजानी जी, आप अलग-अलग, जो आपकी संस्कृति अलग, छत्तीसगढ़ की संस्कृति अलग, बंगला भाषी आप हैं, जिस तरह से एक कॉम्बिनेशन नज़र आ रहा है, कितना आपको अच्छा लगता होगा कि एक संस्कृति दूसरी संस्कृति से मिल रही है?
मुझे तो बहुत अच्छा लगता है और मुझे ये बिल्कुल नहीं लगता, मैं, मैं डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाती हूँ दोनों के बीच में, क्योंकि इनकी वोकैब्स, इनका जो भी लाइफस्टाइल है, काफ़ी कुछ बंगाली लाइफस्टाइल लाइफस्टाइल और वोकैबुलरी से मैच करता है। तो मुझे बिल्कुल भी दिक्कत भी नहीं हुई, जब भी मैम ने कोई चीज़ बोली तो मैंने इमीडिएट उनकी मीनिंग को समझ लिया और गा लिया उसको। तो मुझे बिल्कुल वो नहीं लगता, मैं अलग कुछ फील नहीं करती हूँ, मुझे ठीक ठीक।
आगे भी मैम के साथ प्रोजेक्ट आपके आएंगे फिर?
हम बिल्कुल आ सकते हैं, प्रभु की इच्छा होगी सब कुछ अच्छा ही होगा।
तो छत्तीसगढ़ में इन दिनों एकला चलो का जो बंगला ट्रांसलेशन का जो छत्तीसगढ़ी हुआ है, उस जो है एकेल्ला रेंगव रे, जो बहुत पसंद किया जा रहा है। जिस तरह से हमने इनके जो लेखक और इनकी गायिका से मिलाया, आप भी इस गाने को सुने और जिस तरह से इसमें जो इन्होंने संगीत गाया है देबजानी जी ने और जो अच्छी तरह से इसका ट्रांसलेशन हुआ है, छत्तीसगढ़ की जनता उसे बहुत पसंद कर रही है। सिद्धार्थ श्रीवासन, ETV Bharat, Raipur.